हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है संदीप और आप सभी का वेलकम है NothingImpossible के यूट्यूब चैनल पर। उम्मीद है आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग UGC NET फर्स्ट पेपर में june 2023 में जो आपका एग्जाम कंडक्ट होने वाला है, जिसका डेट भी जो है डिक्लेयर कर दिया गया है एनटीए के द्वारा, मैं कई बार बता चुका हूं। तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से हमने एक सीरीज स्टार्ट की है जिसमें आपके जो 10 यूनिट्स होते हैं पेपर वन के, उसमें कई महत्वपूर्ण टॉपिक्स होते हैं अलग-अलग यूनिट्स में। तो उन महत्वपूर्ण टॉपिक्स को हम इस सीरीज के अंतर्गत कवर करेंगे और उन टॉपिक्स से निश्चित रूप से प्रश्न पूछे ही जाते हैं। अगर आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर देखेंगे तो वहां पर क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे, जो भी टॉपिक्स मैं यहां पर इस सीरीज के अंतर्गत करा रहा हूं। तो इसलिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखिएगा ताकि आपका ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए जो कुछ भी मैं इस टॉपिक के अंतर्गत कराने वाला हूं। और देखिए मैंने लिख भी रखा है, यहाँ से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। ये पार्ट टू है, पार्ट वन में मैंने, आ, कवर कराया था आ, शिक्षण के बारे में, उसकी प्रकृति अवधारणा के बारे में, वहां से भी कई बार क्वेश्चन बने ही हैं। तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो जाकर उसे देखिए। महत्वपूर्ण टॉपिक के इस सीरीज में एक भी ऐसा वीडियो नहीं होगा जो आपके लिए हेल्पफुल नहीं होगा, तो सारे वीडियो को आप देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए इस स्लाइड में सबसे पहले हम शिक्षण के उद्देश्यों को समझने का प्रयास करेंगे। तो शिक्षण को अगर आप हटा देते हो, पहले उद्देश्य को ही आप समझ लो, बिना उद्देश्य के तो आप कोई काम ही नहीं करते हो। और इसके साथ ही साथ मैंने एग्जाम को लेकर कि कैसे आपको प्रिपरेशन करना है, क्या आप सही दिशा में प्रिपरेशन कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, इसको लेकर एक वीडियो मैंने बनाया था, dark side of UGC NET exam, इस तरीके से लेकर। तो आप उस वीडियो को जरूर देखिएगा, काफ़ी कुछ क्लैरिटी आपको आएगी कि आपकी प्रिपरेशन सही दिशा में जा रही है या आप सही तरीके से प्रिपरेशन कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, क्या ये आपके लिए सही, अ, जो है दिशा है कि नहीं, ये सारा कुछ आपका क्लियर हो जाएगा। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो का लिंक दे दूंगा। अब सीधे इस टॉपिक पे आते हैं, शिक्षण के उद्देश्य। तो इसमें मैंने बोला कि सबसे पहले उद्देश्य को हम समझ लेते हैं। अगर मान लीजिए मैं आपसे ही शुरुआत करता हूं कि आप इस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो कुछ न कुछ आपने गोल या उद्देश्य जो है बनाकर यहाँ तैयारी करने के लिए आए हैं, कुछ न कुछ आपके उद्देश्य होंगे। उद्देश्य तो बस इतना नहीं होगा कि आपको नेट क्वालिफाई करना है, क्योंकि नेट क्वालिफाई करके बहुत सारे बच्चे अभी भी बेरोजगार घूम रहे हैं। ये सही बात मैं कर रहा हूं, इसका कोई फैक्ट नहीं बताएगा आपको। बहुत सारे लोग प्रेशर आपको करेंगे नहीं, आप ये कर लीजिए कर लीजिए, नेट क्वालिफाई हो, नेट क्वालिफाई हुए, इसके बाद से आपको बोलेंगे नहीं नेट के बाद ये जेआरएफ कर लीजिए तो आपका बात बन जाएगा, यानी कि जूनियर रिसर्च फेलोशिप आपको मिलेगी, तो आप सीधे पीएचडी में एनरोल हो जाएंगे और कुछ ना कुछ आपको फेलोशिप मिलेगी जब तक आप करेंगे तीन चार साल पाँच साल जो भी आप कर रहे हैं उस समय तक आपको एक फेलोशिप मिलेगी। तो पहले आपको क्लियरिटी होना चाहिए आपका उद्देश्य क्या है, आप किस मकसद के लिए या किस उद्देश्य के लिए नेट की परीक्षा पास करना चाह रहे हैं। तो मुझे संभवित लग रहा है ज़्यादातर लोग यही जवाब देंगे कि नहीं मुझे असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है, इसके वजह से जो है यहाँ पर मैं नेट जो है करना चाह रहा हूँ या नेशनल एलिजिबिलिटी का टेस्ट जो है उसे क्लियर करना चाहता हूँ। और जेआरएफ की भी बात करूंगा तो वैसे ही आप बोलोगे कि नहीं जूनियर रिसर्च फेलोशिप मुझे इसलिए चाहिए कि मैं सच में रिसर्च में, अ, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टेड हूं और मैं एक क्वालिटी रिसर्च करके जो है देना चाहता हूं अपने फील्ड में, चाहे अपने सब्जेक्ट या जो भी आप स्ट्रीम से बिलोंग करते हैं। तो ये कुछ ना कुछ आप उद्देश्य बताओगे तो यही उद्देश्य शिक्षण पे भी इंप्लीमेंट होता है। अगर शिक्षण का कार्य हो रहा है, अगर किसी स्कूल में, कॉलेज में या टीचिंग इंस्टीट्यूशन में, तो वहाँ पर शिक्षण का जब कार्य होता है तो कुछ ना कुछ उसका गोल या उद्देश्य होता है। उसी उद्देश्य के बारे में हम बात करें, जैसे कि आप नेट की परीक्षा पास करने के संदर्भ में उद्देश्य लेकर यहाँ पर आए कि नहीं मुझे बहुत अच्छे से तैयारी करनी है और नेट की परीक्षा पास करनी है, उसके बाद से हमें असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है। इस तरीके से कुछ ना कुछ आपके गोल्स या उद्देश्य यहाँ पर डिसाइड है, इसलिए आप यहाँ पर पढ़ाई कर रहे हो। तो I hope कि इतना आपको क्लियर हो गया। अब सीधे हम शिक्षण के उद्देश्यों के ऊपर आते हैं। थोड़ा सा एग्जाम्पल लेके मैं चल रहा हूं, आपको अच्छे से क्लियर होगा। बाकी डाउट भी होगा तो आप मुझे बताइएगा, कुछ एरर्स भी होगा तो आप करेक्ट करने के लिए भी कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। ऐसा नहीं कि सब अपने आप में संपूर्ण होता है, एरर कहीं और किसी से भी हो सकता है। अब देखिए यहाँ पर टीचिंग ऑब्जेक्टिव के अंतर्गत सबसे पहले जो पुराने विचार विचारधाराएं हैं, जैसे कि आदर्शवादी विचारधारा, उसके अनुसार हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। बाकी बेसिक जो चीज़ें हैं मैंने अभी आपको बता दी कि बिना उद्देश्य के आप कोई भी कार्य नहीं करते, हर एक कार्य के पीछे उद्देश्य होता है। एक बच्चा एग्जाम की तैयारी कर रहा है एसएससी की, तो उसको उद्देश्य क्या है कि वो एक नौकरी प्राप्त करे। अलग-अलग पोस्ट उसमें होते हैं, जिस भी पोस्ट के लिए वो अप्लाई करता है। एक बिजनेसमैन है तो अगर वो किसी भी बिजनेस को करता है, कोई प्रोडक्ट बनाता है, सेल करता है, तो उसका भी उद्देश्य होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है हम अपने बिजनेस को ग्रो करें और बहुत ज़्यादा मोटा मुनाफा कमाएं, पैसे कमाएं। इस तरीके से अब एक पॉलिटिशियन होता है, वो राजनीति करता है, लोगों को इधर से उधर लड़वाता है, तो उसका भी उद्देश्य ये बस ये होता है कि वो जो कुर्सी होती है, चाहे सांसद या विधायक का या फिर कोई भी वो लीडर, मतलब ऊपर मंत्री पद जो है उसको प्राप्त करने के लिए वो उसका उद्देश्य होता है, उसके लिए वो जो संभव होता है वो करता है। तो इस तरीके से हर व्यक्ति का अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए या जो भी वो चीज़ चाहता है उसका कुछ ना कुछ उद्देश्य होता है और उसके लिए ही वो काम करता है या क्रिया करता है। अब ये आदर्शवादी विचारधारा को हम समझते हैं। पांच मिनट मैंने आपको उद्देश्य को समझाने में ले लिया कि उद्देश्य आखिर किस चिड़िया का नाम है। आदर्शवादी विचारधारा को हम देखते हैं। आदर्शवादी विचारधारा वाले दार्शनिक जो फिलोसोफर होते हैं, जो थिंकर होते हैं, जो बहुत सोचते हैं गहराई के साथ, उनकी बात की जा रही है। दार्शनिक जो है शिक्षण के उद्देश्य आत्मानुभूति यानी सेल्फ रियलाइजेशन अर्थात मोक्ष की प्राप्ति करने से मानते हैं। उनका कहना है कि सा विद्या या मुक्तये, अर्थात विद्या वह है जो मुक्ति प्रदान करे, यानी कि जो भी फिलोसॉफिकल, जो फिलोसोफर है या जो थिंकर्स हैं, जो आदर्शवादी विचारधारा वाले लोग, वो शिक्षण के उद्देश्य को किस रूप में देखते हैं, तो वो शिक्षण के उद्देश्य को मोक्ष की प्राप्ति के रूप में देखते हैं कि अगर आप अच्छे से सुशिक्षित हो जाएं तो आप मोक्ष को प्राप्त कर लीजिए। अब वो एनलाइटमेंट या मोक्ष वो मत समझ लीजिए कि एकदम जीवन से जो है परे चले जाना। मोक्ष का मतलब बहुत सारी चीज़ें होती हैं, आप अपने तनाव, ये लोभ, माया और बहुत सारे जो जीवन में ऐसी चीज़ें होती हैं जो हम तो एक्सपेक्ट नहीं करते कि वो हमारे साथ चलेंगे, लेकिन तभी भी वो अननेसेसरी हमारे साथ चलती रहती हैं और बहुत सारी डिप्रेशन, तनाव और बहुत सारी चीज़ों को लेकर आती हैं। तो मोक्ष की प्राप्ति करने को मानते हैं यहाँ पर शिक्षण के उद्देश्य आदर्शवादी विचारधारा के लोग। इतना आपको याद रखना है। ये छोटे-छोटे स्टेटमेंट्स हैं जो काम के हैं, क्योंकि स्टेटमेंट्स के फॉर्म में बहुत सारे क्वेश्चन बन रहे हैं आजकल एग्जाम में, तो इसलिए मैंने ये सारी चीज़ों को इंक्लूड किया है। अब देखिए हर्बर्ट और जॉन लॉक के अनुसार क्या बोला गया है शिक्षण के उद्देश्य के बारे में। देखिए, हर्बर्ट और जॉन लॉक ने शिक्षा का उद्देश्य बालक का नैतिक एवं चारित्रिक विकास करना ही स्वीकार किया है। तो ये दो महोदय हैं जिनका मानना है कि शिक्षा या शिक्षण का उद्देश्य क्या होता है, जो बालक होता है आपका, जो बालक होता है उसके नैतिक, उसके चारित्रिक विकास को स्वीकार करना, यानी परिवर्तन लाना उसमें कि वो उचित व्यवहार करे। जैसे कि आपके घर में कोई छोटा बच्चा है तो आपने एक्सपेक्ट किया हो कि नहीं वो अच्छा आचरण करे, किसके साथ, अपने घर परिवार के साथ, माता पिता के साथ, सोसाइटी में जाए तो वहां पर भी अच्छा आचरण और व्यवहार करे। तो वो आचरण और व्यवहार उसके अंदर कैसे आएगा जब तक उसके अंदर डाला ही नहीं जाएगा। तो देखते हैं कि जैसा बच्चे सुनते हैं और आसपास से सीखते हैं वैसा ही वो एक्टिविटी करते हैं। तो इसीलिए कहा जाता है कि बच्चों के सामने जो है आदर्श शब्दों का और अच्छे बोल चाल चलन और तौर तरीकों का इस्तेमाल करना चाहिए ताकि वो अनुकरण करते हैं तो अच्छी चीज़ों का अनुकरण करें। तो यहाँ पर नैतिक और चारित्रिक विकास करना स्वीकार किया किसने, हर्बर्ट और जॉन लॉक महोदय ने। I hope कि आपको इतना क्लियर हो गया। थोड़ा मैं समय ज़्यादा ले रहा हूँ लेकिन चीज़ों को क्लियर करने की कोशिश कर रहा हूं, अदरवाइज अगर आपको नहीं समझ में आया तो आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आइए अब आगे हम चलते हैं। इसी प्रकार से इस स्लाइड में भी हम स्पेंसर महोदय के अनुसार देख लेते हैं कि शिक्षण के उद्देश्यों के बारे में इन्होंने क्या बताया है। और कुछ मैंने इमेजेस भी यहाँ पर लगा रखी है, आप देख सकते हैं कि शिक्षण के उद्देश्य क्या-क्या हो सकते हैं। यहाँ पर एक माइंड मैप के थ्रू ये आपको क्लियर भी हो सकता है। अब देखिए स्पेंसर महोदय क्या बताते हैं। स्पेंसर की एक शिक्षा शास्त्री हैं, यानी स्पेंसर महोदय क्या है, एक शिक्षा शास्त्री हैं जो संपूर्ण जीवन को ही शिक्षा मानते हैं, अर्थात मनुष्य जन्म से लेकर मृत्यु तक जो भी सीखता है वह शिक्षा है तथा उसे परिपक्व करना ही शिक्षण का उद्देश्य है। यानी एक लाइन में अगर मैं कहना चाहूँ तो जो स्पेंसर महोदय हैं, जो कि एक शिक्षा शास्त्री हैं, उनका यह मानना है कि शिक्षण का उद्देश्य मात्र इतना ही है कि जो व्यक्ति है या बालक भी होता है, वयस्क होकर वयस्क होगा, प्रौढ़ावस्था में जाएगा, फिर वृद्धावस्था में जाएगा, वो आप अलग तरीके से देखिएगा, लेकिन उसको परिपक्व करना ही जो है शिक्षण का उद्देश्य है। ये स्पेंसर महोदय का यहाँ पर मानना है। ये इतना लाइन यहाँ से आप देख लीजिएगा और ये, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये स्टेटमेंट के फॉर्म में से बहुत क्वेश्चन बनते हैं, तो इसलिए मैंने इन बातों को इंक्लूड किया है, जैसे कि ऊपर बता रहा था मैंने। देखिए जॉन डिवी के अनुसार भी क्या बताया गया शिक्षण के उद्देश्यों के बारे में, तो देखिए इनके अनुसार जो है मानना है, मतलब इनका मानना है कि शिक्षण का उद्देश्य बालक का सामाजिक कल्याण, सोशल वेलफेयर, सामाजिक सेवा यानी सोशल सर्विस और अच्छी नागरिकता यानी कि गुड सिटीजनशिप के गुण पैदा करना है। अब देखिए ये तीन बिंदुओं के ऊपर बात कर रहे हैं जॉन डिवी। क्या कहना है कि शिक्षण का उद्देश्य क्या है, सामाजिक कल्याण यानी कि जो बालक है या कोई भी व्यक्ति है जिसके अंदर शिक्षण मतलब क्रिया की जा रही है तो उसके अंदर सामाजिक कल्याण की भावना, सामाजिक सेवा की भावना, अच्छी नागरिकता उसके अंदर क्या करना है, डेवलप करना, ये जॉन डिवी का मानना है। अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ये जो है शिक्षण के उद्देश्य के बारे में आप इसको भी यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे कि वातावरण के अनुकूल का उद्देश्य है, फिर अवकाश के सदुपयोग का उद्देश्य है, इस तरीके से ये बेसिक कुछ पॉइंट्स है, इनको भी आप देख सकते हैं।
उम्मीद है कि ये भी स्लाइड में जो भी कुछ मैंने बताया वो आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। आइए अब अगली स्लाइड को हम देखते हैं। अब यहाँ पर हम इस स्लाइड में जो शिक्षण के उद्देश्य हैं उनको क्लासिफाई किया गया है, यानी क्लासिफिकेशन उनका किया गया है अलग-अलग विद्वानों के द्वारा। तो जो इंपॉर्टेंट है उनको हम देखेंगे। जैसे उद्देश्य तो हमने समझ लिया, लेकिन अब इसमें एक बड़ा मुद्दा ये आ जाता है कि कैसे उद्देश्य, क्या-क्या अलग-अलग, मतलब क्या-क्या बातें होनी चाहिए इस उद्देश्य के अंतर्गत, तो उनको यहाँ पर क्लासीफाई किए हैं कुछ महत्वपूर्ण विद्वानों ने, उनको हम देख लेते हैं। जैसे कि शिक्षण के निर्देशात्मक उद्देश्यों का वर्गीकरण किया गया है। निर्देशात्मक उद्देश्यों को वर्गीकृत करने के दो तरीके हैं। एक तो आपका है ब्लूम द्वारा किया गया वर्गीकरण, यानी ब्लूम क्लासिफिकेशन जिसे कहा जाता है, और दूसरा है गैगने और ब्रिक्स के द्वारा किया गया वर्गीकरण। और भी कई वर्गीकरण, लेकिन ये दो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो इन्हीं के अनुसार जो शिक्षण के निर्देशात्मक उद्देश्यों का वर्गीकरण किया गया है उनको हम देख लेते हैं। तो उम्मीद है कि ये भी बातें आपको क्लियर हो गई। अभी तक आपने उद्देश्य को समझ लिया कि उद्देश्य किस चिड़िया का नाम है, उद्देश्य है क्या, उसमें जो इंपॉर्टेंट थिंकर्स हैं, जो उनकी पुरानी अवधारणाएं हैं और कुछ और मनोवैज्ञानिक हैं या जो शिक्षाविद हैं, उनके अनुसार भी आपने देखा कि शिक्षण के उद्देश्यों के बारे में उन्होंने क्या बताया। अब जो शिक्षण के निर्देशात्मक उद्देश्यों का वर्गीकरण है उनको दो प्रकार से यहाँ पर वर्गीकृत किया गया है। एक तो ब्लूम के द्वारा किया गया और दूसरा गैगने और ब्रिक्स के द्वारा। तो एक एक करके इन दोनों वर्गीकरण को हम अच्छे से समझ लेते हैं। आइए अगली स्लाइड को देखते हैं। अब इस स्लाइड में हम ब्लूम के द्वारा दिया गया शिक्षण का निर्देशात्मक वर्गीकरण उसको हम समझने की अच्छे तरीके से कोशिश करते हैं। देखिए, ब्लूम के द्वारा शिक्षण एवं निर्देशात्मक उद्देश्यों का वर्गीकरण, ये हमारा इस स्लाइड का मोस्ट जो है हेडिंग कह सकते हैं वो है। और देखिए यहाँ पर मैंने बताया कि आपको कि ब्लूम 1956 के अनुसार जो है शिक्षण या अनुदेशात्मक उद्देश्यों को तीन श्रेणियों में विभाजित किया गया है, जिनको आंग्ल भाषा में थ्री एच भी कहा जाता है। और ये जो थ्री एच का कॉन्सेप्ट है, इसमें एक एच का मतलब होता है हेड, यानी कि जो कि ज्ञानात्मक बिंदु से संबंधित है, और दूसरा आपका हार्ट होता है जो भावात्मक बिंदु से संबंधित है, और तीसरा यहाँ पर हैंड होता है जो कि मनोसंचलित आपका होता है। इनका विस्तृत वर्णन निम्न अनुच्छेदों में किया गया है और शिक्षण एवं निर्देशात्मक उद्देश्यों का वर्गीकरण इन तीनों बिंदुओं के अनुसार ब्लूम महोदय के द्वारा किया गया है। एक तो ज्ञानात्मक, भावात्मक और मनोसंचलित, जिनको मैंने यहाँ पर मेंशन कर रखा है, ज्ञानात्मक क्षेत्र, ज्ञान क्षेत्र और भावात्मक ज्ञान क्षेत्र और मनोसंचलित ज्ञान क्षेत्र। अब देखिए ये आपको अच्छे से समझ में इस तरीके से आ जाएगा। ब्लूम महोदय ने यह बताया है शिक्षण के निर्देशात्मक उद्देश्यों के वर्गीकरण के अंतर्गत कि तीन बिंदुओं पर जो है विशेषकर ध्यान होना चाहिए शिक्षण के उद्देश्य के द्वारा। एक तो ज्ञानात्मक पहलू पर, दूसरा भावात्मक पहलू पर और तीसरा मनोसंचलित, जो कि यहाँ पर मैंने एक एक करके मेंशन किया। अब इसके अंतर्गत हम जो है एक एक करके इन सबको डिटेल में समझेंगे। यानी कि कोई भी व्यक्ति या बालक है तो उसके ज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र पे जो है विशेषकर ध्यान देना चाहिए शिक्षण के उद्देश्यों के अंतर्गत, यानी कि उसके बौद्धिक ज्ञान का विकास करना चाहिए अलग-अलग विषयों में। फिर वो इमोशनल या भावात्मक ज्ञान क्षेत्र, यानी कि वो कैसे भावनात्मक रूप से, मतलब कोई भी सिचुएशन क्रिएट होती है तो उसको हैंडल करता है, इस पर भी जो है काम करना चाहिए और मनोसंचलित ज्ञान क्षेत्र पे, तो ये मैं डिटेल में अभी नीचे आपको एक एक करके बताऊंगा। बाकी उम्मीद करता हूं कि ब्लूम के द्वारा ये जो थ्री एच का कॉन्सेप्ट दिया गया है वो आपको अच्छे से क्लियर हो रहा है और भी क्लियर हो जाएगा जब एक एक करके मैं तीनों के बारे में आपको डिटेल में बताऊंगा। आइए अब इस स्लाइड में जो है हम ज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र के बारे में सबसे पहले देखेंगे और इसको नंबरिंग में कर देता हूं, यहाँ पर नंबरिंग मैंने नहीं किया है, जिसको इंग्लिश में कॉग्निटिव डोमेन कहते हैं। तो कोई व्यक्ति या छात्र होता है तो उसके अंदर ज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र के अंतर्गत जो है किन बातों पर जो है काम किया जाता है, क्या उनके अंदर किया जाता है। देखिए यह बौद्धिक क्षमता के विकास से संबंधित आपका पूरी तरीके से होता है, यानी कि जो आपका बौद्धिक क्षमता होता है उसको डेवलप करने पे जो है काम किया जाता है। शिक्षण के उद्देश्य को हम पढ़ रहे हैं तो किसी व्यक्ति या छात्र के अंदर ज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र के अंतर्गत उसकी बौद्धिक क्षमता का विकास किया जाता है। इन बातों को आपको ध्यान रखना है। और इस ज्ञान क्षेत्र को छह भागों में डिवाइड किया गया है, तो एक एक करके उनको हम देख लेते हैं और सबके बारे में एक एक लाइन बस हम समझते हुए चलेंगे। सबसे पहले ज्ञान है आपका, नॉलेज इसको बोला जाता है। यह मूल रूप से जानकारी या सामग्री को याद रखने से संबंधित है, जैसे कि किसी परीक्षा के लिए हम जीके हो गया और अन्य विषय जिसको हम याद कर सकते हैं ताकि परीक्षा में वहां से क्वेश्चन पूछे जाए तो हम उसका आंसर दें, तो ये पूरी तरीके से जानकारी या सामग्री को याद रखने से संबंधित है ज्ञान का जो पॉइंट है आपका। फिर बोध क्या है आपका, बोध सामग्री का अर्थ समझने की क्षमता से है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि आ, कोई फ़ोन आपने पहले एंड्रॉयड ही मान लीजिए, और भी कई सारे आईओएस हैं, तो एंड्रॉयड फ़ोन आपने चला रखा है, फिर उसके बाद से किसी कारण से आपका फ़ोन ख़राब हो जाता है, फिर से नया फ़ोन आप खरीदते हैं जो कुछ अपडेटेड वर्जन के साथ आता है, तो आपके पास पहले से ही फ़ोन की बहुत सारी जानकारी कि उसकी सेटिंग क्या है, उसको कैसे इस्तेमाल करते हैं, बाकी थोड़ा बहुत जो अपडेट होके आया है नया फ़ोन में तो वो भी आप इजीली समझ लोगे, क्योंकि आपके पास पहले से ज्ञान और सामग्री है जिसके बारे में आपको पता है। तो देखिए स्तर को, सामग्री को जो है यहाँ पर अर्थ समझने और क्षमता से संबंधित ये पूरी तरीके से आपका बोध होता है। I hope कि अच्छे से क्लियर हो गया होगा। उपयोग के बारे में हम बात कर लेते हैं। यह अमूर्त या भावात्मक ज्ञान को मूर्त या व्यवहारिक रूप में लाए जाने से संबंधित है, यानी कि जो इस्तेमाल आपका है, जैसे कि आपने अमूर्त जानकारियां बहुत सारी जो है अपने अंदर डाल ली, जैसे फॉर एग्जांपल साइंटिफिक चीज़ें जो है, सिद्धांत है, न्यूटन के लॉ है कि कोई भी भारी वस्तु ऊपर जो है फेंकी जाती है तो वो गुरुत्वाकर्षण के कारण नीचे चली जाती है, तो एक अमूर्त कॉन्सेप्ट है। लेकिन जब आप इसे प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल रूप में कोई बॉल लेते हैं या गेंद लेते हैं या कोई सेब या कुछ भी लेते हैं, फिर ऊपर आप फेंकते हो तो फिर नीचे आ जाती है, तो आपको समझ में आ जाता है कि नहीं, हाँ जी, ये गुरुत्वाकर्षण बल के कारण जो है हो रहा है। तो अमूर्त भावात्मक ज्ञान जो है मूर्त रूप में व्यवहारिक रूप से लाए जाने से ये पूरी तरीके से संबंधित है। अब विश्लेषण के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए प्राप्त सूचना को घटकों में इस प्रकार से विभाजित करना ताकि उसके अर्थ को उचित ढंग से समझा जा सके, वो आपका विश्लेषण होता है। मान लीजिए कि कोई छोटा सा बिंदु दे दिया गया, टॉपिक जिसे बोलते हैं, जैसे कि एग्जाम में भी आपने ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन किया होगा, तो कोई टॉपिक्स आपको दे दिया जाता है और बोला जाता है कि इस पर टिप्पणी कीजिए या इसका विश्लेषण कीजिए, तो आप बहुत सारी जानकारी उसके अंदर लिखते हैं, 200 शब्दों में, 500 शब्दों में, या जितना भी वो बोला रहता है कि नहीं 1000 शब्दों में, तो उसको आप लिखते हो। तो विश्लेषण यही आपका होता है कि कोई सूचना मतलब कोई ऐसी सूचना, कोई एक ऐसा घटक जिसको आप विभाजित करके छोटे-छोटे टुकड़ों में उसका वर्णन या एक्सप्लेनेशन करते हैं, तो यही जो है जिससे कि समझने में आसानी होती है। तो I hope कि ये आपको समझ में आ गया कि विश्लेषण आखिर क्या है। तो यहाँ पर इस स्लाइड में ज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र के अंतर्गत जो है क्या-क्या डेवलप करना चाहिए एक छात्र के अंदर, छात्र के अंदर, वो सारी बातें मैंने आपको बताई। इसके छह भाग हैं, यानी छह भागों में इसको डिवाइड किया गया है, ज्ञान, बोध, उपयोग, विश्लेषण, बाकी दो नीचे के स्लाइड में हम देख लेते हैं। चलिए आगे हम इसमें देखते हैं। अब इस स्लाइड के अंतर्गत जो अगला पॉइंट हमारा है उसे देख लेते हैं, जैसे कि संश्लेषण आपका है। तो जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि ज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र के अंतर्गत जो है छात्रों के अंदर सूचनाओं को, मतलब विशेषकर उनके बोध की शक्ति को विकास करने पे बल दिया जाता है। और ज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र को छह भागों में डिवाइड किया गया है, जिसके चार भागों को मैंने ऊपर अच्छे से डिस्कस कर लिया। अब जो पांचवा भाग है आपका संश्लेषण, उसे देख लेते हैं। इससे पहले आपका विश्लेषण था। तो संश्लेषण में होता क्या है कि यह मूलतः घटकों को समावेशित करने के बारे में है ताकि एक समग्र सोच विकसित हो। इस स्तर को विश्लेषण स्तर का विलोम यानी एंटोनोमी कहा जाता है, यानी अपोजिट कहा जाता है। तो एक तो विश्लेषण में हम क्या करते थे कि कोई टॉपिक्स आपको दे दिया जाता था तो उसे एक्सप्लेन आप करके विस्तृत जो है उसके बारे में समझाते थे ताकि चीजें अच्छे से समझ में आ पाए। उसी प्रकार से उसके विपरीत जो है संश्लेषण में क्या होता है, बहुत सारे घटक होते हैं अलग-अलग, तो उसको आप समावेशित करते हैं, समाकेतित करते हैं ताकि आप एक बेहतर सोच को है डेवलप कर सके या मतलब उसके बारे में चीजों को समझ सके। तो उम्मीद है कि संश्लेषण भी आपको क्लियर हो गया। अब जो नेक्स्ट आपका है मूल्यांकन, जिसको इंग्लिश में इवैल्यूएशन बोला जाता है, इससे समझ लेते हैं। देखिए, ये विशेष प्रायोजनों में प्रयुक्त तरीकों और सामग्री के मूल्यांकन के बारे में किया गया निर्णय होता है। अभी तक ये सारी चीजें आपकी हो गई, आपने सूचनाओं को ग्रहण किया, उसके बोध यानी कि अर्थ को, मतलब चीजों को समझने के संदर्भ में इस्तेमाल किया, फिर उसके बाद से आपने विश्लेषण किया, संश्लेषण किया। लेकिन अब ये सारी उद्देश्य तो मैंने देख लिया कि मैंने उद्देश्य के अनुसार, सिलेबस के अनुसार आपको पढ़ा लिया, सिखा लिया, लेकिन कैसे पता करें कि ये सारी चीज़ें आपने अच्छे से सीख लिया, समझ ली है, तो उसके लिए मूल्यांकन किया जाता है। मूल्यांकन अलग-अलग तरीके से होता है। तो उम्मीद है कि ज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र के अंतर्गत इन सारे उद्देश्यों को आपने अच्छे से समझ लिया। ब्लूम के वर्गीकरण के बारे में हम अभी बात कर रहे हैं, आगे अभी जो दूसरा वर्गीकरण है उसको भी हम देखेंगे। आइए अगले स्लाइड को देखते हैं। अब इस स्लाइड में हम जो है भावात्मक ज्ञान क्षेत्र के बारे में जानेंगे। ऊपर मैंने आपको ज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र के बारे में बताया और उसके जो अलग-अलग भाग से हैं, अलग-अलग स्तर जो डिवाइड किए गए हैं उसके बारे में डिटेल में जानकारी दी। सबसे पहले हमने कहाँ से स्टार्ट किया था, ब्लूम के वर्गीकरण के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं, जिन्होंने तीन भागों में जो है शिक्षण के निर्देशात्मक उद्देश्यों का वर्गीकरण किया है। एक तो ज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र है, दूसरा भावात्मक ज्ञान क्षेत्र है और तीसरा मनोसंचलित ज्ञान क्षेत्र है। तो एक, एक को तो हमने अच्छे से समझ लिया। अब दूसरा जो है भावात्मक ज्ञान क्षेत्र, इसको हम समझते हैं। इस शिक्षण, इस उद्देश्य के अंतर्गत छात्रों के अंदर क्या जो है डेवलप किया जाता है, इसको हम समझते हैं।
अब देखिए, इस ज्ञान क्षेत्र के अंतर्गत मुख्य रूप से मनोदृष्टि यानी छात्र की मनोदृष्टि, उसका मनोभाव, प्रेरणा, शिक्षण प्रक्रिया में छात्रों की सहभागिता, जो हम सीखते हैं उसका महत्व जानना और जीवन में अनुशासन जैसे मूल्यों को समावेशित कैसे किया जाए इत्यादि जो है इस उद्देश्य के अंतर्गत आते हैं। अब यहाँ से आप समझते थे भावात्मक का मतलब इमोशनली या अफेक्टिव डोमेन के बारे में यहाँ पर बात हो रही है। तो इस शिक्षण के उद्देश्य के अंतर्गत जो छात्र है उसकी मनोदृष्टि कैसी होगी इस पर काम किया जाता है, उसका मनोभाव कैसा रहना चाहिए उस पर काम किया जाता है, वो प्रेरित रहे किसी भी चीज़ों को सीखने के लिए उस पर भी काम किया जाता है, और शिक्षण प्रक्रिया में छात्रों की सहभागिता क्या है इस पर भी विशेषकर ध्यान दिया जाता है। छात्र जो सीखते हैं उसका महत्व क्या है उनके जीवन में उसको जानने पर काम किया जाता है। ये सारे पॉइंट्स जो है भावात्मक ज्ञान क्षेत्र के अंतर्गत जो है आपके आते हैं, इसे आपको याद रखना है। देखिए इसके भी कई स्तर हैं, इसको हम देख लेते हैं। एक तो है आपका आग्रहण, रिसीविंग, सुनने की इच्छा, दूसरा है प्रतिक्रिया यानी रिस्पॉन्डिंग, सहभागिता की इच्छा, तीसरा है आकलन, जो हम सीख रहे हैं उसका क्या महत्व है, और चौथा है संयोजित करना यानी कि ऑर्गेनाइज। तो ये कुछ प्रमुख स्तर हैं भावात्मक ज्ञान क्षेत्र के, इनको आपको याद रखना है। इसमें बहुत कुछ आ, मतलब डिटेल में क्या इसमें मैं बताऊं, मतलब बहुत जो भी पॉइंट्स है ये यहाँ पर मैंने मेंशन कर रखे, इसको आप देख सकते हैं। बाकी नहीं क्लियर होगा तो भी आप मुझे बताइएगा, मैं क्लियर करने का प्रयास करूंगा। आइए अगले स्लाइड को देखते हैं। एक ये हमारा छूट ही रहा था निरूपण आपका भावात्मक ज्ञान क्षेत्र के अंतर्गत जो पांच स्तर आपके हैं, जिसमें मैंने चार को ऊपर अभी बताया और पांचवा आपका निरूपण यहाँ पर होता है। तो दो यहाँ पर कंप्लीट हो गए। ब्लूम के वर्गीकरण के अनुसार जो शिक्षण के उद्देश्य बताए गए हैं, एक तो आपका ज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र, उसके अंतर्गत हमने सारी चीज़ों को देख लिया। एक भावात्मक, भावात्मक के अंतर्गत हमने अच्छे से उसको समझ लिया। अब लास्ट में आपका बचता क्या है, मनोसंचलित ज्ञान क्षेत्र यानी कॉग्निटिव डोमेन, उसको हम समझ लेते हैं। उम्मीद है कि अभी तक जितना कुछ भी मैंने बताया वो आपको अच्छे से क्लियर हो रहा होगा। आइए अब आगे देखते हैं। अब यहाँ पर मनोसंचलित जो ज्ञान क्षेत्र है उसको हम देख लेते हैं। इस इस उद्देश्य के अंतर्गत क्या विशेषकर ध्यान दिया जाता है उन बातों को देखते हैं। देखिए मनोसंचलित ज्ञान क्षेत्र यानी कि साइकोमोटर डोमेन के बारे में बात की जा रही है। इसको हम मनोगत्यात्मक, मनोप्रेरक या क्रियात्मक ज्ञान क्षेत्र भी कह सकते हैं और यह मुख्य रूप से तकनीकी कौशल के अधिग्रहण से संबंधित है। यानी मनोसंचलित ज्ञान जो क्षेत्र आपका होता है विशेषकर तकनीकी कौशल के अधिग्रहण से संबंधित है। यानी कि आपने अभी ज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र के अंतर्गत तथ्यों को समझना, उनको समझना, उपयोग करना, इन बातों को ध्यान में रखा। भावात्मक ज्ञान क्षेत्र के अंतर्गत आपने बहुत सारी चीजों को देखा। अब जो मनोसंचलित ज्ञान क्षेत्र होता है ये आपका मनोप्रेरक क्रियात्मक ज्ञान क्षेत्र के अंतर्गत आता है। आप चीजों को मोटिवेट होके करते हैं, कुछ नई तकनीक का इजाद करते हैं, करते हैं, तकनीकी कौशल को सीखने पर काम करते हैं, जो टेक्निकल नॉलेज होता है, टेक्निकल ज्ञान होता है, उस पर काम करते हैं। तो I hope कि ये आपको समझ में आ गया होगा।
और इसके अंतर्गत अनुदेशात्मक उद्देश्यों के निम्न पाँच जो है स्तर वर्णित किए गए, यानी इसको भी पाँच भागों में डिवाइड किया गया है। सबसे पहले आपका प्रतिरूपता आता है और इसमें क्या बोला गया कि इसमें किसी कुशल व्यक्ति या शिक्षार्थी के कौशल को यथारूप में अपनाने का प्रयास किया जाता है, यानी कि कोई बहुत ही कुशल व्यक्ति है उस काम में, जैसे कोई पेंटर है और आप पेंट, पेंटर है, बहुत ही अच्छी पेंटिंग्स बनाता है और बहुत काफ़ी फेमस है और आप भी पेंटर बनना चाहते हो, यानी कि वो स्किल अपने अंदर लाना चाहते हो, तो आप क्या करोगे कि किसी कुशल व्यक्ति यानी कि जो भी पेंटिंग में बहुत ही महारत हासिल कर रखा हो, तो उसके कौशल को यथारूप में जैसा कि वो करता है अपनाने का आप प्रयास करते हो। फिर दूसरा है आपका कार्य साधन या हस्त कौशल। तो एक शिक्षार्थी मशीनरी उपकरण आदि के साथ प्रयोग करने का प्रयत्न करता है ताकि आत्मविश्वास बढ़े, यानी कि कार्य साधन या हस्त कौशल के उद्देश्य के अंतर्गत कोई भी शिक्षार्थी मशीनरी यानी मशीनी जो उपकरण होता है या इसके साथ ही साथ उसका इस्तेमाल करने का प्रयत्न करता है ताकि वो क्या कर सके, अपने आप को मोटिवेट या आत्मविश्वास को बढ़ा सके। तो उम्मीद करता हूँ ये भी पॉइंट आपको क्लियर हो गया। अब जो इसमें नेक्स्ट पॉइंट है उसे हम देख लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हमारा है तीसरा पॉइंट, जिसमें बात की जा रही है परिशुद्धता के बारे में। तो देखिए अक्सर यह कहा जाता है कि करत करत अभ्यास के जड़मत होत सुजान, एक ही कार्य को बार बार करने से उसमें सुधार एवं शुद्धता आ जाती है। ये बात तो सही है क्योंकि मैंने भी बहुत सारी चीज़ों पर इंप्लीमेंट किया है और मैं पहले देखता था कि वो काम मुझे बहुत अच्छे तरीके से नहीं आता, लेकिन कुछ समय के बाद वो काम धीरे-धीरे मुझे अच्छे से आने लगा। तो अगर आप निरंतर प्रयास करते हैं, अभ्यास करते हैं, तो उस काम में आप परिपक्व हो जाएंगे। ये जो स्टेटमेंट्स है बड़ा स्ट्रांग स्टेटमेंट्स है, इसको आप मतलब कोई भी व्यक्ति जीवन में इंप्लीमेंट कर सकता है। अगर परिशुद्धता चाहते हैं अपने काम में तो आपको है निरंतर अभ्यास करना होगा ईमानदारी से। फिर उसके बाद से यहाँ पर नेक्स्ट जो आपका है स्पष्ट अभिव्यक्ति, यह भी सतत अभ्यास पर निर्भर करता है आपका, यानी जितना भी आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ही स्पष्ट अभिव्यक्ति आपकी हो सकती है। और प्राकृतिकरण के बारे में हम देख लेते हैं, इसमें कौशल को आत्मसात किया जाता है और शिक्षार्थी अनुरूप बनना, संशोधन करना, नई तकनीकों को नियत यानी कि डिजाइन करना आदि गुणों को सीखने का प्रयास करता है प्राकृतिकरण के उद्देश्यों के अंतर्गत। तो ये हमने मनोसंचलित ज्ञान क्षेत्र के अंतर्गत जो शिक्षण के उद्देश्य हैं, जो उनके स्तर अलग-अलग हैं, उनको हमने डिटेल में समझने का प्रयास किया। उम्मीद है कि ब्लूम का वर्गीकरण आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो गया। देखिए इसमें कुछ बहुत वो नहीं है कॉम्प्लिकेटेड, ये उद्देश्यों को ही बहुत ही डिटेल में इन्होंने डिफाइन किया, इसलिए आपको थोड़ा सा वो लग रहा होगा, लेकिन यहाँ पर कुछ सोचने की ज़्यादा जरूरत नहीं है। बस जैसे मैंने बताया उसको समझ लेना है। दो तीन बार आप इसको समझने की कोशिश करेंगे, बुक से पढ़ेंगे और इस टॉपिक्स को और इससे संबंधित क्वेश्चन लगाएंगे तो बहुत ही अच्छे तरीके से आपका क्लियर हो जाएगा। अब देखिए इसमें आगे है वर्ष 2001 में एंडरसन और कर्तुल के द्वारा जो है इस वर्गीकरण में कुछ संशोधन किया गया था, यानी कि जो ब्लूम का शिक्षण का उद्देश्यों का वर्गीकरण दिया गया था तो इसमें जो है संशोधन किया गया था 2001 में एंडरसन और कर्तवुल के द्वारा। अब देखिए इन्होंने ब्लूम के वर्गीकरण में कुछ संशोधन किया जिसके अनुसार ज्ञान को सोचने के परिणाम जो है माना गया और उन्होंने समझा कि नीचे देख लेते हैं, इसमें लिखा गया है कि स्थान पर बोध शब्द, अब देखिए यहाँ पर मैंने बोला स्थान पर बोध शब्द और संश्लेषण के स्थान पर सृजनात्मकता शब्द के प्रयोग पर अधिक बल दिया, यानी कि जो बोध वाला वर्ड है उस पर इन्होंने सृजनात्मकता शब्द का विशेषकर जो है बल दिया है। मतलब ये जो करेक्शन किया गया है 2001 में किसके द्वारा, एंडरसन और कर्तवुल के द्वारा। अब देखिए कुछ इन्होंने और इंपॉर्टेंट बातें बताई है, उसको भी हम देख लेते हैं। जैसे कि एंडरसन और कर्तवुल के अनुसार ज्ञान के चार आयाम जो है बताए गए हैं। एक तो है आपका तथ्यात्मक ज्ञान, दूसरा है वैचारिक ज्ञान, तीसरा है प्रक्रियात्मक ज्ञान और चौथा है मेटाकॉग्निटिव ज्ञान। अब देखिए ज्ञान, ये मेटा कॉग्निटिव क्या है इसको समझ लीजिए। ज्ञान, इसको हम ज्ञान का ज्ञान भी कह सकते हैं, अर्थात ज्ञान के प्राप्ति कैसे की जाए का ज्ञान। यानी कि इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि सोच के बारे में सोचना कि क्या सोच रहे हैं, यानी कि मतलब कुछ आप थॉट कर रहे हैं, सोच रहे हैं, सोच के बारे में आपकी सोच की क्या समझ है उसके संदर्भ में, यानी एक अलग लेवल का बात यहाँ पर की जा रही है मेटा कॉग्निटिव के संदर्भ में कि ज्ञान, इसको हम ज्ञान का ज्ञान भी कहते हैं, यानी जो भी ज्ञान हम जानते हैं उसके अंदर और भी डेप्थ में जा रहे हैं, उसके उस ज्ञान को और परिमार्जित करके और अंदर जाने की कोशिश करते हैं, तो वही आपका मेटा कॉग्निटिव है। इसके बारे में एंडरसन और कर्तवुल के अनुसार बोला गया है। उम्मीद है कि यहाँ तक भी आपको क्लियर हो गया होगा। अब आगे हम चलते हैं। अब जो हमारा दूसरा वर्गीकरण है, अभी तक तो आपका ब्लूम का वर्गीकरण क्लियर हो गया होगा। ब्लूम, एक बार मैं रिकॉल करता हूं आपको, ब्लूम का वर्गीकरण हमने देख लिया। पहले तो उद्देश्यों को हमने समझ लिया, आखिर उद्देश्य क्या है, उसके बाद मैंने शिक्षण के उद्देश्यों के बारे में आपको बताया। फिर आगे मैंने ये बताया कि शिक्षण के निर्देशात्मक उद्देश्यों को दो भागों में वर्गीकृत किया गया, दो लोगों के द्वारा या दो पार्ट में वर्गीकृत किया गया। एक तो आपका ब्लूम का वर्गीकरण था, दूसरा आपका गैगने और ब्रिक्स के द्वारा शिक्षण के उद्देश्यों का वर्गीकरण किया गया है। तो ब्लूम के वर्गीकरण के अंतर्गत मैंने आपको ये बात बताई कि ब्लूम महोदय ने तीन भागों में जो है शिक्षण के उद्देश्यों को वर्गीकृत किया है। एक तो पहले ज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र था, दूसरा आपका भावात्मक ज्ञान क्षेत्र था, तीसरा आपका मनोसंचलित ज्ञान क्षेत्र था कि इन पर विशेषकर जो है शिक्षण के उद्देश्यों के अंतर्गत काम होना चाहिए। फिर उसके बाद से मैंने आगे आपको बताया कि कुछ करेक्शन भी इसमें किया गया ब्लूम के वर्गीकरण में, किसने किया, एंडरसन और कर्तवुल ने किया। इन्होंने जो बोध शब्द है उसके जगह सृजनात्मकता शब्द का इस्तेमाल किया और कुछ और पॉइंट्स इन्होंने बताया था। एंडरसन और कर्तवुल के अनुसार चार आयाम बताए गए थे, तथ्यात्मक ज्ञान के बारे में, वैचारिक ज्ञान के बारे में, प्रक्रियात्मक ज्ञान के बारे में और मेटा कॉग्निटिव के बारे में, जिसके बारे में मैंने डिटेल में अभी आपको बताया। तो उम्मीद है कि आपको ये क्लियर हो गया होगा। अब हम गैगने और ब्रिक्स का जो वर्गीकरण है शिक्षण के उद्देश्यों का, उसे हम देखते हैं। देखिए गैगने और ब्रिक्स के द्वारा शिक्षण के निर्देशात्मक उद्देश्यों का वर्गीकरण जो है कुछ इस प्रकार से किया गया है। इस वर्गीकरण के अनुसार शिक्षण के उद्देश्यों को निम्न श्रेणियों में विभाजित किया गया है, यानी इसमें भी बिंदुवार तरीके से बताई गई है कि शिक्षण के उद्देश्यों के अंतर्गत किन किन बातों पर विशेषकर ध्यान होना चाहिए। सबसे पहले यहां पर बोला गया बौद्धिक कौशल के ऊपर विशेषकर ध्यान होना चाहिए। यह कौशल किसी समस्या को सुलझाने, सीखने की अवधारणा और नियम सीखने में महत्वपूर्ण सिद्ध होती है। यानी कि अगर इस वर्गीकरण के अनुसार सबसे पहले जिस पॉइंट पे बात की जा रही है वो छात्र या किसी व्यक्ति के बौद्धिक कौशल के बारे में बात की जा रही है कि उसके बौद्धिक कौशल को डेवलप करना चाहिए, जिसके अंतर्गत वो किसी कौशल को या समस्या को सुलझाने या सीखने के संदर्भ में जो है काम करता है। उम्मीद है कि ये पॉइंट आपको क्लियर हो रहा होगा। आइए आगे इसमें देखते हैं। अब देखिए दूसरा जो पॉइंट इसमें है उसको हम देखते हैं। दूसरे पॉइंट में क्या बताया गया कि ज्ञानात्मक रणनीतियां। अब देखिए इसमें किसी व्यक्ति के स्वयं के शिक्षण, स्मरण शक्ति और विचार कौशल को विकसित करने हेतु तो विधियों और तकनीकों को जो है समावेशित किया जाता है ज्ञानात्मक रणनीतियां। तो इस उद्देश्य के अंतर्गत कोई छात्र हो सकता है, कोई व्यक्ति हो सकता है, वो स्वयं के शिक्षण और इसके साथ ही साथ स्मरण शक्ति और विचार कौशल को विकसित करने हेतु अलग-अलग तरीके की विधियां और तकनीकों को समावेशित कर सकता है, इस पर जोर दिया जाता है। फिर तीसरा है मौखिक सूचना। यह किसी व्यक्ति द्वारा प्राप्त किए गए ज्ञान का आयोजन करने के संदर्भ में होता है। I hope कि आपको क्लियर हो रहा होगा। चौथा है संचालन तंत्र और शारीरिक क्षमता, यानी कि इसके अंतर्गत जब मस्तिष्क तंत्रिका प्रणाली और स्नायु तंत्र एक साथ कार्य करते हैं तो उनमें सामंजस्य कैसे स्थापित करना होता है, ये कैसे आप कर सकते हैं, इसके ऊपर काम किया जाता है। और पांचवा है मनोदृष्टि यानी एटीट्यूड। यह किसी व्यक्ति की आंतरिक या मानसिक स्थिति को व्यक्त करता है आपका मनोदृष्टि, यानी कि कोई सामने वाला व्यक्ति कैसा है, आपने बहुत ज़्यादा उसको नहीं समझा है, देखा है, लेकिन आप कैसी मनोदृष्टि उसके प्रति बनाते हैं, ये आपका होता है क्या मनोदृष्टि, इसको आप समझ सकते हैं। तो उम्मीद है कि ये पॉइंट्स आपको क्लियर हो रहे होंगे। तो यहाँ पर जो है गैगने और ब्रिक्स के द्वारा जो शिक्षण के निर्देशात्मक उद्देश्यों का वर्गीकरण किया गया है, इतना ही, बहुत सारा डिटेल में है, लेकिन जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जितनी चीजें इंपॉर्टेंट है उसको मैंने यहाँ पर करा दिया। तो एक बार इसको भी मैं रिकॉल कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो अभी हमने गैगने और ब्रिक्स के द्वारा शिक्षण के उद्देश्यों के वर्गीकरण को समझने का प्रयास किया। इसके अंतर्गत मैंने आपको बताया कि इस वर्गीकरण के अनुसार शिक्षण के उद्देश्यों को निम्न भागों में जो है विभाजित किया गया है। निम्न का मतलब कुछ पांच मुख्य हैं जिनको एक एक करके मैंने अभी आपको बताया। तो सबसे पहले बौद्धिक कौशल का उद्देश्य के ऊपर हमने चर्चा की कि इस उद्देश्य के अंतर्गत कोई भी व्यक्ति हो या छात्र हो, उसके अंदर कौशल, इसके साथ ही साथ समस्या सुलझाने की क्षमता और इसके साथ ही साथ अवधारणा और नियम को सीखने की क्षमता जो है डेवलप की जाती है। ये आपका पहला पॉइंट था। दूसरा पॉइंट था ज्ञानात्मक रणनीतियां। तो मैंने आपको यही बताया कि इसके अंतर्गत यानी कि इस उद्देश्य के अंतर्गत किसी व्यक्ति के स्वयं के शिक्षण, स्मरण शक्ति और विचार कौशल को विकसित करने हेतु विधियां और तकनीकों को समावेशित किया जाता है दूसरे पॉइंट के अंतर्गत। और जो तीसरा पॉइंट आपका था मौखिक सूचना, इसके अंतर्गत मैंने यही बताया कि यह किसी भी व्यक्ति द्वारा प्राप्त किए गए ज्ञान को आयोजन करने के संदर्भ में है आपका। फिर चौथा भी आपको मैंने यही बताया संचालन तंत्र और शारीरिक क्षमता, तो इसके अंतर्गत मैंने यही बताया था कि जितने भी आपके सेंसरी आर्गन है अलग अलग तरीके से, चाहे मस्तिष्क है, तंत्रिका प्रणाली है, स्नायु तंत्र है, ये सब एक साथ अगर कार्य करते हैं तो आप कैसे इनके बीच में सामंजस्य स्थापित कर सकते हैं, इस पे जो है विशेषकर ध्यान दिया जाता है। और लास्ट में मैंने आपको मनोदृष्टि के बारे में बताया, यानी कि किसी भी व्यक्ति के बारे में कैसी विचार है विचार है आपके या कैसी मानसिक स्थिति स्थिति को आपका व्यक्त करता है, तो ये आपका मनोदृष्टि होता है। तो यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। तो मैंने दोनों को रिकॉल कर दिया, एक तो आपका ब्लूम का वर्गीकरण था और एक ये जो आपका गैगने और ब्रिक्स का है। उम्मीद है कि ये सेशन आप सभी को पसंद आया होगा। मैंने ज़्यादा टाइम ले लिया और लेकिन यहाँ पर मैंने इस टॉपिक को अच्छे तरीके से क्लियर करने का प्रयास किया। बाकी आप कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक दीजिएगा, तभी मुझे क्लियर होगा कि जो चीज़ मैंने आपको बताने का प्रयास किया वो आपको अच्छे से समझ में आई या नहीं। आपका कौन सा ऐसा टॉपिक है जो क्लियर नहीं है, जो बार बार फंसता है, समझ में नहीं आता है पेपर वन में किसी भी यूनिट से, आप मुझे बोलिएगा। कमेंट में मुझे आया था डीआई के ऊपर, तो डीआई के ऊपर काम चल रहा है, मैं क्वेश्चन टाइप कर रहा हूँ, क्वेश्चन के थ्रू ही मैं उसे एक्सप्लेन करूंगा क्योंकि बहुत सारा उसमें तथ्य नहीं है। मैं कुछ पॉइंट्स बताऊंगा आपको कि डीआई डीआई देखिए बेसिकली आपसे इसलिए पूछा जाता है कि आगे चलकर आप अगर रिसर्च कार्य करते हो तो आप बहुत सारा डेटा कलेक्ट करेंगे और जब बहुत सारा डेटा आप कलेक्ट करोगे तो उसको संश्लेषित किया, फिर आप जैसे विश्लेषण के ऊपर हमने चर्चा की थी, विश्लेषण करेंगे, तो उस तरीके से डीआई का ज्ञान आपके पास होना चाहिए, डाटा इंटरप्रिटेशन का, तो इसलिए ये यूनिट मेंशन किया गया है। बाकी आपके किस यूनिट्स में कौन से टॉपिक्स जो है क्लियर नहीं, तो टॉपिक आप बताइएगा। मैंने पहले भी बता रखा है कि समय और काम का बहुत ही वो होता है, तो मैं कोशिश करूंगा कि जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा रिलेवेंट और इंपॉर्टेंट हो वही सारी चीज़ें मैं आपको कराऊं। बाकी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करिएगा कि कौन सा टॉपिक आपका क्लियर नहीं है, उस टॉपिक पे मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करूंगा। इसके साथ ही साथ नए क्वेश्चन की सीरीज को मैं टाइप कर रहा हूं और वो क्वेश्चन की सीरीज मैं बहुत ही जल्द स्टार्ट कर दूंगा june 2023 के एग्जाम के लिए, बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाली है। और मैं लास्ट टाइम ये भी बता देता हूं, जितना ज़्यादा आप खुद से मेहनत करोगे और सही दिशा में, ऐसा नहीं कि किताब आपने खोल ली है और बस ऐसे आंखें गड़ाई रखी है किताब पे और कुछ पढ़ नहीं रहे हो, कुछ क्वेश्चन को समझ नहीं रहे हो, एक भी क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है और आप अंत में परीक्षा देने जाते हो और कहते हो मैंने खूब पढ़ाई की लेकिन रिजल्ट क्लियर नहीं हुआ, तो देखिए ऐसे क्लियर नहीं होता है। जो आप पढ़ रहे हो उसका 50-60% आपके दिमाग में होना चाहिए। ऐसा नहीं कि एज it is मैं पूछ रहा हूं तो वैसे ही आप बताओ, लेकिन जब भी उसके संदर्भ में क्वेश्चन आए तो आप उसका आंसर सही सही कर दो, इतना जो है आपके दिमाग में सारा इंफॉर्मेशन रहना चाहिए। उम्मीद है कि बातें आपको क्लियर हो रही होंगी। वीडियो लंबा हो रहा है इसलिए वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा। लाइक करने के बाद जो है आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और उसके बगल में जो है आपका बेल आइकन का ये बटन होता है, घंटी वाला निशान, उसको आप दबा दीजिएगा ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशन को पाने के लिए। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।